प्यारे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। क्या हाल चाल, सब बढ़िया? सो, हम लोग डिस्कस कर रहे थे अपना टॉपिक OPTICAL ISOMERISM, है ना। OPTICAL ISOMERISM में अब तक हम लोगों ने, अ, तेरह लेक्चर कंप्लीट किया हुआ है। So this is our fourteenth lecture. In fact अभी हम लोग क्या डिस्कस कर रहे थे अपने प्रीवियस लेक्चर में, उसमें चल रहा था अपना topic application of absolute configuration, that is R S configuration का एप्लीकेशन, कि क्या फ़ायदा होने वाला है R/S Configuration से बात करना है, है ना। तो R/S होता क्या है, एब्सोल्यूट कॉन्फ़िगरेशन होता क्या है, क्या मतलब है आर का, क्या मतलब है एस का, कैसे असाइन करते हैं, है कि नहीं, कायरल सेंटर के अबाउट, ये सारी बातें हम लोग पढ़े थे कि साहब आर कैसे बोलेंगे, एस कैसे बोलेंगे, फिशर में कैसे बोलेंगे, वेज डैश में कैसे बोलेंगे, अलग-अलग कॉन्फ़िगरेशंस में। क्लियर? क्लियर, ओके। अब बात हो रही कि हम लोगों ने R/S पढ़ा क्यों, है ना। सो एप्लीकेशन ऑफ R/S में हम लोग बात करेंगे। आज आपका जो लेक्चर है आज का, that is, that is related to application of, application of absolute configuration, that is R/S। Absolute configuration का मतलब क्या होता है, R/S Configuration. R/S Configuration का एप्लीकेशन है आज। क्या मतलब समझिएगा। देखो एक चीज पढ़ा था हम लोगों ने एप्लीकेशन ऑफ कायरल सेंटर में, क्या कि साहब एक कायरल सेंटर के अबाउट दो पॉसिबिलिटी होती थी कॉन्फ़िगरेशन के, है कि नहीं? क्लियर? दो आइसोमर की पॉसिबिलिटी थी। सिंपल मैं वहीं से स्टार्ट कर रहा हूं। जैसे फॉर एग्जांपल अगर मैं आपको बोलूं कि लेट हमने ऐसा एक फिशर बनाया और आपके सामने कहा कि साहब ये सी एच ओ है और ये सी एच थ्री है और ये एच है और ये ओ एच है, तो आप क्या बोलोगे? नो डाउट ये वाला जो सेंटर है वो कायरल सेंटर है। क्या है? Chiral centre. तो हमने बोला था इस कायरल सेंटर के अबाउट दो फॉर्म की पॉसिबिलिटी है बनने की। एक फॉर्म ये बन गया था, दूसरा हम लोगों ने क्या बोला था इसी में, इसी में सी एच ओ और यहां क्या सी एच थ्री और यहां पलट देंगे सिर्फ। क्या बोला था हमने आपसे पहले भी कि सिंगल एक्सचेंज करने से मॉलिक्यूल बदल जाता है और डबल एक्सचेंज करने से वापस वही मॉलिक्यूल बन जाता है। एक्सचेंज पढ़ चुके, रोटेशन ऑफ फिशर ये भी पढ़ चुके। क्लियर? हमने यहां सिंपल एक्सचेंज कर दिया, क्या बोला ओ एच ऐसा। तब क्या बोल रहे हैं कि ये भी अभी कायरल सेंटर है, बट अगर ये आर होगा तो वो डेफिनेटली एस होगा, और अगर ये एस होगा तो वो हंड्रेड परसेंट आर होगा। क्यों? क्योंकि पलट चुका है। ये सब बातें हम लोग ऑलरेडी कवर अप कर चुके हैं, है कि नहीं? जरा सोच के देखो ये आर है कि एस है, क्या बोलोगे? लेफ्ट वाले का देख लो, क्या कहोगे? ये क्या पहला, ये वाला दूसरा, ये वाला तीसरा, ये वाला चौथा। असाइन करते थे प्रायोरिटी, याद है ना सीआईपी रूल के अकॉर्डिंग।
वन टू थ्री फोर कर दिया। अब फोर्थ प्रायोरिटी ग्रुप अगर हॉरिजॉन्टल लाइन पे होता था फिशर में तो क्या करते थे, जो आएगा उसका उल्टा कर देंगे, याद है सब कुछ? ओके, तो इसको, इसको जरा देखो, यहां से कैसे घुमाओगे, वन टू थ्री रूल क्या था अपना, वन से थ्री तक जाना है, एक्सक्लूडिंग फोर, फोर बीच में आ रहा है उससे अपना कोई मतलब नहीं है, अपने को वन टू थ्री जाना है, एक से तीन तक, वाया टू, अगर क्लॉकवाइज तो आर, एंटी क्लॉकवाइज तो एस, नॉर्मल बात थी। फिशर में क्या बोला था हम लोगों ने, पहले उसको स्टैंडर्ड बना दो, क्या स्टैंडर्ड बनाओ, ये फोर्थ प्रायोरिटी को पीछे ले जाओ, पीछे ले जाने का मतलब या तो वर्टिकल लाइन के ऊपर या तो बॉटम, वो करके निकालो, या हमने दूसरा शॉर्टकट बताया आपको, आपको क्या जैसा है वैसा ही कर ले। अगर fourth priority group vertical line पे तो जो आया वही आंसर है, और अगर fourth priority group horizontal line पे है तो जो आया उसका उल्टा आंसर है। ये बोला था ना शॉर्टकट में, याद होगा सब कुछ। अब जरा ये चेक कर लो क्या आया, एंटी क्लॉकवाइज घुमा, एंटी क्लॉकवाइज घुमा तो आया क्या है, S, but fourth priority group horizontal line पे तो इसको काट के हम लोग क्या लिखेंगे, आर। अब देखो, अब तो आर आ गए। अब मैंने बोला अगर ये आर है बेटा तो हंड्रेड परसेंट वहां एस आना है। Let us सी, ये वन, ये टू, ये थ्री, ये चौथा, चौथे से मतलब नहीं है, वन टू थ्री जाओ, वन टू थ्री गए, कैसे घुमा, क्लॉकवाइज, क्लॉकवाइज घुमा है, आया क्या, R, but fourth priority group कहां, हॉरिजॉन्टल पे। तब क्या बोला था, जब हॉरिजॉन्टल पे आए तो जो आए उसको काट दो, उसका उल्टा लिख दो, लिख दिया क्या मिला, एस। ये हम लोगों ने किया था पिछले लेक्चर में, याद होगा ये सब, आर कैसे लिखते हैं, एस कैसे लिखते हैं, ये सब कर रुके, कर चुके हैं। फिशर में सिंगल कायरल सेंटर तब कैसे होगा, मल्टीपल कायरल सेंटर तब क्या होगा, सब कुछ डील कर चुके हैं। खैर आज का अपना मुद्दा R/S निकालना नहीं है, वो तो कर चुके पहले। आज का मुद्दा ये है कि आपको एक बात पता थी कि अगर मैं इस मॉलिक्यूल के सामने मिरर लगा दूं तो इनफैक्ट उस मिरर में इसका एक इमेज आएगा और वो इमेज यही तो है। ये जो मॉलिक्यूल है वो क्या इनफैक्ट इसका मिरर इमेज है। याद है आपको इनएंशियोमर, याद है ना, हम लोग इनएंशियोमर पढ़ चुके, डायस्टीरियोमर पढ़ चुके, आइडेंटिकल पढ़ चुके, मीजो पढ़ चुके, रेसमिक पढ़ चुके, सब पढ़े हैं ना, वो सब बातें यहां हमने तब भी बोला था आपको क्या कि ऐसे इमेज देख करके काम करेंगे, फिर R/S पढ़ेंगे, फिर R/S से शॉर्टकट से बताएंगे कैसे, कैसे इनएंशियोमर, कैसे डायस्टीरियोमर। तो इनफैक्ट आज हमें यही काम करना है। क्या काम करना है कि R/S की मदद से हम बता देंगे कि ये इनएंशियोमेरिक पेयर है या डायस्टीरियोमेरिक पेयर है या इनफैक्ट वो आइडेंटिकल है। कैसे वो देख रहे हैं। तो क्या बोलो, पहले बोलो, पहले सिंपल कॉन्सेप्ट के अकॉर्डिंग, सिंपल कॉन्सेप्ट के अकॉर्डिंग ये दोनों क्या है एक दूसरे के, तो क्या बोलोगे, no doubt they are mirror image. और मिरर इमेज तो है, अब इसको उठा के अगर मैं यहां रखूं क्या सुपर इंपोज करेगा, बोलोगे नहीं। क्यों, सी एच ओ के ऊपर C H O, C H three के ऊपर C H three, but H के ऊपर आया ओ एच।
यस और नो? क्या पॉसिबल है? ठीक, 180 डिग्री के रोटेशन आपको आता है, बिल्कुल आता है। इसको घुमा देंगे तो एच आ जाएगा लेफ्ट साइड, तो एच के ऊपर तो एच आ जाएगा, ओ एच के ऊपर तो ओ एच आ जाएगा, बट सी एच थ्री के सी एच ओ कहां जाएगा? नीचे। तो जब तुम घुमा के रखोगे तो सी एच ओ कहाँ आएगा इसके ऊपर? सी एच थ्री के ऊपर, फिर नहीं हुआ। Clear? So these two are non-superimposable mirror image of each other, and non-superimposable mirror image of each other, that pair is known as enantiomer. क्या बोल चुके हैं हम लोग इसको ऑलरेडी? इनएंशियोमर। यस सर। अब तुम R/S देख करके क्या पता किए? R/S देख के पता क्या किए कि अगर एक सब्सटेंस और दूसरा वाला सब्सटेंस एक दूसरे में इनएंशियोमर है, तो अगर एक आर है बेटा तो दूसरा वाला क्या होगा? डेफिनेटली एस होगा। क्लियर? क्लियर? ये फायदा हुआ R/S पढ़ने का। क्या कि अच्छा अगर एक जगह आर आ गया दूसरी जगह एस आ गया तो हम फट से आंसर दे देंगे। क्या दे देंगे? कि ये दोनों आपस में क्या होगा? इनएंशियोमर होगा। ये फायदा R/S पढ़ने का। आप क्या बोलोगे? अभी देख तुम क्या बोलोगे? क्या ये सर बेवकूफ है क्या, क्या R/S निकालेंगे? क्यों बेवकूफ है? क्योंकि हमें साफ साफ दिख रहा है ये इनएंशियोमर, तो हम R/S क्यों जाए निकालने के लिए, टाइम वेस्ट क्यों करेंगे? यस सर नो? आप बोलोगे? आप डेप्थ में देखोगे तो बोलोगे क्या कि सर हमें क्लियरली ये दिख रहा है क्या मिरर इमेज है और नॉन सुपर इंपोजिबल है, तो हम तो वहीं देख के ही आंसर बता दिया। हम जाएं इसका आर निकालें उसका एस निकालें और तब देखें और तब लगाए रूल काय को, वक्त क्यों जाया करें? बिल्कुल सही बात है, आप एकदम सही हो। लेकिन जरा अब देख बेटा, अब देख, ये रहने दिया हमने यही, क्या ये लगा दिया एच और यहां है ओ एच। अच्छा अब देखो ये है सी एच ओ और ये है सी एच थ्री, ध्यान से देखना। अब इस मॉलिक्यूल के साथ हम क्या काम कर रहे हैं वो देखो। हमने क्या बोला कि साहब यहां जो सिस्टम है ना उसमें क्या किया वो देखो, हमने हाइड्रोजन को लाया कहां? नीचे, और सी एच थ्री को लाके ले गए कहां? ऊपर। बोल क्या हमने इन दोनों को एक्सचेंज कर दिया? ये कितना एक्सचेंज हुआ? बोलेंगे सिंगल एक्सचेंज। कितना एक्सचेंज हुआ? सिंगल हुआ हुआ। अगर हम इन दोनों को भी एक्सचेंज कर दे रहे हैं, ऊपर कौन गया? ओ एच, नीचे कौन आया? C H O. Clear? अब बोल यहां से यहां आने पे मॉलिक्यूल सिंगल एक्सचेंज हुआ कि डबल एक्सचेंज? बोलेंगे डबल। कितना हुआ? डबल। एक एक्सचेंज तो इन दोनों का कर दिए और एक एक्सचेंज इन दोनों का कर दिए, दोनों एक ही कायरल सेंटर के अबाउट किए हैं। अगर एक कायरल सेंटर के अबाउट दो एक्सचेंज किया जाए तो हमें मॉलिक्यूल वापस आइडेंटिकल ही मिल जाता है। पहले मुझे बता क्या ये दोनों आइडेंटिकल हुआ कि नहीं हुआ? बिल्कुल आइडेंटिकल है sir, even number of exchange identical देता है, हम लोग पहले पढ़ चुके हैं। ओके ओके क्लियर। अब बोला बेटा तुमसे क्या बोला? <laughs> व्हाट अबाउट दीज टू? ये इनएंशियोमर है कि डायस्टीरियोमर है कि आइडेंटिकल है, क्या है? अब लगा मिरर, लगा मिरर, ये लगा दिया सर मिरर। और ढूंढना, ढूंढो क्या मिरर इमेज है? नहीं सर कुछ नहीं दिख रहा। क्या सुपर इम्पोजिबल दिखा? नहीं कुछ नहीं दिखा। अब बोल क्या है?
तो जब ऐसे घुमा के सवाल देगा ना, यहां काम करेगा क्या? R/S. क्या काम करेगा? R/S. अब ध्यान से सुन, ध्यान से सुन। पहली बात कि मिरर लगा करके डायरेक्ट तुम आंसर कर पाए? नहीं कर पाए, बिल्कुल नहीं कर पाए। ठीक है, अब देखो R/S से तुम फट से आंसर कैसे कर लोगे वो देखो। क्या मैंने इस मॉलिक्यूल में कोई चेंज लाया? नहीं, जो था वही एज इट इज उतार दिया। उतार दिया तो यहां आर था तो आर ही ना आएगा भाई साहब, बिल्कुल। अब आराम से, अब मैं क्या कह रहा हूं, मैंने डबल एक्सचेंज करके ये लाया है, ये लाया है, और मैं कह रहा हूं डबल एक्सचेंज से मॉलिक्यूल बदलता नहीं है। अगर नहीं बदलता तो ये जो एस आया है तो यहां भी एस आना चाहिए। ये सर नो, पहले तो हम ये चेक करेंगे। अच्छा कर लेते हैं। सो वन टू थ्री फोर, ये कर दिया असाइन प्रायोरिटी। अब घुमाओ, कैसे घुमाओगे? वन से थ्री तक एक्सक्लूडिंग फोर, घुमा दिए। जैसे ही घुमाए तो कैसा आया? एंटी क्लॉकवाइज। कैसा आया? एंटी क्लॉकवाइज। ठीक, अभी आराम से। एंटी क्लॉकवाइज मतलब होता है एस। अभी रुक, अब बोले अगर चौथा ग्रुप वर्टिकल पे होगा जो आया वही आंसर है, अगर हॉरिजॉन्टल पे हुआ जो आया उसको काट देंगे, उसका उल्टा आंसर लिखेंगे। बोल फोर्थ प्रायोरिटी ग्रुप कहां है? तो बोल रहे कहां? वर्टिकल पे। अब वर्टिकल आया तो हम लोग क्या बोलेंगे? जो आया वही आंसर है। क्लियर? क्या आया है? एस। यस सर, ये एस ही है। क्लियर? अब ध्यान से सुन, ये आर और ये एस, तो अभी मैंने क्या बोला, अभी क्या बोला? अगर आर का एस आ जाए, एस का आर आ जाए तो क्या बोलेंगे? क्या बोलेंगे? बोलेंगे मिरर इमेज। क्या बोलेंगे? मिरर इमेज और नॉन सुपर इंपोजिबल। तो ये दोनों क्या हो जाएगा? इनएंशियोमर। देखो वहां, वहां तो साफ साफ दिख रहा था, क्या यहां दिख रहा है? क्या यहां दिख रहा है? बोलेंगे ना दिख रहा। क्लियर? बट है क्या? वही मॉलिक्यूल है। है क्या? वही मॉलिक्यूल है। तो अब आराम से, अब आराम से, जब ये दो डिफरेंट फॉर्म में दिया हो बना करके, जहां तुम इमेजिन नहीं कर पाओ, तो वहां सिंपल तरीका क्या है, या तो तुम इसको इसके जैसा बनाओ एक्सचेंज करके, नो डाउट फिर से अलाउड है, बनाओगे फिर वही काम हो जाएगा। तो या तो उसको पलटो, डबल एक्सचेंज करो, क्या करोगे तो तुम्हें वो दिख गया, क्या दिख गया कि यहां सी एच ओ है तो यहां भी हम सी एच ओ लाने की कोशिश करेंगे, तब क्या करेंगे, इसको इससे एक्सचेंज करेंगे, और यहां सी एच थ्री है तो यहां भी सी एच थ्री लाने की कोशिश करेंगे, तो ऐसा मॉलिक्यूल बना देंगे। या सीधा आर और एस लिखेंगे और आंसर खटाक से मारेंगे। क्या अगर आर का उल्टा एस आ गया बोलेंगे इनएंशियोमर। क्या बोलेंगे? बोले क्या बोलेंगे? इनएंशियोमर। यस और नो। ये फायदा है R/S पढ़ने का कि अगर एक जगह आर दिख गया दूसरे जगह एस दिख गया, या एक जगह एस दिख गया दूसरे जगह आर दिख गया, हम फौरन बोलेंगे they are, they are enantiomer. एक जगह आर दिख गया दूसरे जगह भी आर दिख गया, या एक जगह एस दिख गया दूसरे जगह भी एस दिख गया, क्या बोलेंगे? Directly they are identical.
क्लियर? सिंगल कायरल सेंटर की बात अभी चल रही है, क्लियर है? अच्छा सुन, अभी तो इस फॉर्म में दिया था ना मैं पलट के, अब जरा देखना, देखना आराम से। क्या हम वेज डैश से फिशर बनाते थे? बिल्कुल बनाते थे, आराम से। कैसे बनाते थे? मान लो मैंने इसी मॉलिक्यूल में वेज, इसी मॉलिक्यूल को वेज डैश में लाने की कोशिश की, आराम से समझ, आराम से समझ। मैं बोल रहा हूं उल्टा काम कर, इस फिशर को ले जा वेज डैश में। तो हम लोग क्या बोलते थे? फिशर का जो वर्टिकल लाइन है, वर्टिकल लाइन, वो, वो वेज डैश का कौन सा लाइन होता था? तो ये वाला जो सॉलिड लाइन होता था, जो अपने बोर्ड के प्लेन पे होता था, वही तो होता था। बिल्कुल। मैंने बोला ये एरो ऐसे पास कर दे, कर दिया। दूर वाला कौन? ये वाला, तो ये टॉप पे जाएगा। कौन है ऊपर? OH, ये लगा दिया। बेस पे कौन है? हाइड्रोजन, ये लगा दिया भाई साहब। अच्छा अब बोलना जरा, और क्या है? राइट साइड ये दोनों है ना, किसको नहीं बदलते थे हम लोग? किसको नहीं बदलते थे? जो डैश पे होता था। कौन है डैश पे? कौन डैश पे होगा? मतलब जो डैश पे होगा वो राइट साइड रहेगा, तो राइट साइड वहां कौन है? सी एच थ्री, ये रह गया सी एच थ्री, तो बाकी कौन बचा? C H O. C H O कहां लिखा जाएगा? ये बोल, क्या इसका, इसका वेज डैश ये है? बोलेंगे यस सर, है ना वेज डैश, है ना वेज डैश। अब ध्यान से सुन, इसके साथ तुम्हें मिला के दे दिया अगला वाला कौन? ये एज इट इज उतार दिया। क्या उतार दिया? ये लो, क्या ये लो सी एच ओ और ये लो सी एच थ्री और ये लो एच और ये लो ओ एच, और बोल दिया इन दोनों में रिलेशन बता कि ये दोनों आइडेंटिकल है या इनएंशियोमर है। बोले सर क्या कर दिया उसने? हालात ही बदल दिए, एक को दिया फिशर में और दूसरे को दिया वेज डैश में, और तुमसे पूछा सवाल कि बोलो बेटा क्या इन दोनों में रिलेशन क्या है, अब तुम क्या करोगे? अब तुम क्या करोगे? तो सर या तो दोनों को फिशर में ले जाओ, है ना, तो एक तो फिशर में ही, दूसरे वाले को भी फिशर में लाओ, और फिर, फिर ऐसा बना करके चेक करो काय का तामझाम, ये सब, ये सब काम काय का। हम सिंपल क्या करेंगे, अरे लिखना R/S, सीधा आर लिख एस लिख, खेल खत्म कर। बोलिए सर नो। तो यहां काम आता है क्या, क्या काम आता है बोलो? R/S. क्या मतलब? मतलब किसी भी फॉर्मेट में दिया हो मॉलिक्यूल, किसी भी फॉर्मेट में, आप सीधा क्या बोलो, वहीं डायरेक्टली R/S करो और आंसर वहीं लगा दो। क्लियर? क्लियर? और हम समझाने के लिए कुछ और एग्जाम्पल्स लिख रहे हैं यहां पे, ठीक, कुछ और एग्जाम्पल्स लिख रहे हैं, और फिर उसके बाद एक एक को हम लोग देखेंगे और फिर सेट करेंगे, अपने रूल्स सेट करते जाएंगे। क्लियर? चलिए मैं पॉज लेकर के पहले इसको मिटाता हूं, सवाल लिखता हूं और फिर आगे बढ़ते हैं। चलिए चलिए जनाब, ये है आपके सामने क्वेश्चंस का सेट, ठीक। इसमें हम लोग रिलेशंस ढूंढेंगे इन दोनों पेयर में, इसमें, इसमें, ऐसे ही सारे पेयर में हम लोग रिलेशन ढूंढेंगे। क्लियर? पहला जो प्रीवियस अपना कॉन्सेप्ट था जिस बेसिस पे हम लोग समझ चुके थे, मिरर इमेज वाला, क्या, क्या वो कॉन्सेप्ट था कि अगर दो सब्सटेंस एक दूसरे का मिरर इमेज है और सुपर इम्पोजिबल है, क्लियर? तो आइडेंटिकल। अगर मिरर इमेज है और सुपर इंपोजिबल नहीं है तो इनेंशियोमर। अगर मिरर इमेज भी नहीं है और सुपर इंपोजिबल भी नहीं है तो डायस्टीरियोमर। ये अपना पहला कॉन्सेप्ट ऑलरेडी पढ़ चुके हैं हम लोग। अब हम लोग आ रहे हैं R/S के ऊपर। क्लियर? पहले अपने पुराने कॉन्सेप्ट को नए से मैच करेंगे, फिर उसके बाद आएंगे कंक्लूजन पे। क्या कि इन सारी चीजों को सीखने के बाद फिर लिखेंगे कंक्लूजन कि हम आर और एस से कैसे इनेंशियोमर तय करेंगे, कैसे, कैसो, कैसे आइडेंटिकल तय करेंगे और कैसे डायस्टीरियोमर तय करेंगे। बिल्कुल सुकून से जो अब हम लोग डिस्कस कर रहे हैं उसको एक एक करके बहुत इत्मीनान से देखिएगा, पढ़िएगा और समझिएगा। Clear? So this will be, this will be very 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 important and helpful, helpful tool for you guys. Clear? ठीक। सो लेट्स स्टार्ट। सबसे पहला काम क्या करना है हम लोगों को, हर एक का R/S असाइन करना है। First of all do R/S। ठीक, क्या बोल रहे हैं? मान लो ये सिस्टम है, इसमें प्रायोरिटी असाइन करो तो बोलेंगे ये वन, सॉरी सॉरी ये वन, इसका एटॉमिक नंबर बाद में तो ये टू, इसका एटॉमिक नंबर बाद उसके बाद तो ये तीन, इसका एटॉमिक नंबर सबसे कम तो ये चार। याद है ना आपको सीआईपी रूल? ठीक है, वन टू थ्री फोर कर दिया। अब देखो फोर्थ वाला कहां है, वर्टिकल लाइन पे, तो जो आएगा वही एक्सेप्ट करेंगे। ओके, कैसे घुमा, कैसे घुमा, क्लॉकवाइज, क्लॉकवाइज घुमा तो यहां क्या बोल दोगे तुम, आर। यहां आ जाओ, यहां क्या बोलोगे, one two three and fourth, fourth वाला फिर वर्टिकल लाइन पे कैसे घुमा, एंटी क्लॉकवाइज, एंटी क्लॉकवाइज घुमा तो एस कर दिया। ठीक, अगला, अगला यहां है, ये क्या है, मैक्सिमम एटॉमिक नंबर वन, ये टू, ये थ्री, ये फोर, फिर वर्टिकल लाइन पे ये फोर्थ प्रायोरिटी ग्रुप जो आएगा वही लेंगे। क्या आ रहा है, एंटी क्लॉकवाइज घूम रहा है तो बेटा ऐसे। अच्छा यहां चेक करो, यहां बोलेंगे वन, ये टू, ये थ्री और ये फोर्थ। अब कैसे घूम रहा है, क्लॉकवाइज, वन टू थ्री क्लॉकवाइज घूम रहा है ना, तब क्या बोलेंगे, आर। क्लियर? ओके, इतना समझ में आया, इतना समझ में आया। पहले तोड़ तोड़ के समझ, पहले पहले सिंगल कायरल सेंटर वाले को हैंडल कर लेंगे, फिर आएंगे मल्टीपल कायरल सेंटर में। बस मैं दो में ही बात करना चाह रहा हूं पहले, फिर उसके बाद बात करेंगे इस इन सब में। क्लियर? ओके, चलो अब इसको मिटा दें, वन टू थ्री फोर से R/S हो गया ना अपना, इसको मिटा दे रहे हैं, इसका काम खत्म। अपना काम अब सिर्फ किससे, आर और एस से है। ठीक है, बोलिए जरा, अब, अब आप अपना पुराना कॉन्सेप्ट लगाइए, पुराना कॉन्सेप्ट, और वहां से बात करिए सीधा सीधा कि जो क्वेश्चन नंबर वन है इसमें जो पेयर दे रखा है आपको, ये दोनों पेयर आपको साफ साफ क्या दिख रहे हैं। तो अब क्या बोलोगे कि सर अगर हम यहीं लगा देंगे ना मिरर इमेज, सॉरी मिरर लगा देंगे, यहां ड्रॉ कर दिया मिरर, अगर यहां मिरर लगा दिया तो इसका इमेज ही तो वहां है, बोलो है कि नहीं। लेटरल इन्वर्जन साफ साफ दिख रहा है, तो क्या बोलेंगे, इसी का मिरर इमेज ये है, बट इसको उठाकर अगर हम यहां रख देंगे तो ये सुपर इंपोज नहीं हुआ।
तुम पलटा भी सकते हो, कैसे पलटाओगे? क्या ऐसे पलटाना अलाउड है? बिल्कुल नहीं, याद है ना, बिल्कुल नहीं। कैसे? ऐसे पलटाना अलाउड है फिशर में। क्यों है क्यों नहीं है, सारी बातें पीछे हो चुकी है। क्लियर? तो आप अगर पलटाना चाह रहे हो तो कैसे? 180 डिग्री इन द प्लेन, याद है ना, ऐसे पलटा दो, वो एच आ जाएगा नीचे, सी एच थ्री आ जाएगा ऊपर, कोई काम ही नहीं हुआ। क्लियर? ठीक, इसका मतलब ये दोनों मिरर इमेज तो है बट सुपर इंपोजिबल नहीं है। Non superimposable mirror image are called enantiomer. तो जो पहला पेयर है वो क्या निकला? इनेंशियोमर। ओके सर, ये दोनों क्या निकला बोलो? इनेंशियोमर। ठीक है, enantiomer, yes sir no, yes sir. ठीक है, अगला, अगला, फिर यहां आराम से, क्या यहां मैं मिरर डाल दूं तो तुम क्या साफ साफ देख रहे हो इसका मिरर इमेज वो है, इसी का मिरर इमेज वो है, बिल्कुल है। क्या ये सुपर इंपोजिबल है? बोलेंगे ना, they are not superimposable. अगर ये सुपर इंपोजिबल नहीं हुआ, क्लियर, बट मिरर इमेज है, तो तुम क्या बोलोगे? Non superimposable mirror image are called enantiomer. Again these two, again these two will be called enantiomer. बोलो बेटा, बोलेंगे कि नहीं बोलेंगे? बिल्कुल बोलेंगे। सो ये दोनों इनेंशियोमर है पुराने कॉन्सेप्ट से। क्लियर? ओके, अब नए की बात कर लो। अगर ये इनेंशियोमर है, ये भी इनेंशियोमर है, और हमें साफ साफ क्या दिख रहा है कि ये आर वाला पलट के क्या बन गया? एस, और एस वाला पलट के क्या बन गया? आर। इसका मतलब क्या हुआ? What should be the conclusion now? क्या बोलोगे तुम? बोलो क्या कंक्लूजन होगा? पहला, पहला मैं लिख रहा हूं, फोर, फोर मोनोसेंट्रिक सिस्टम, एक कायरल सेंटर वाला। क्लियर? मोनोसेंट्रिक का मतलब एक कायरल सेंटर वाला। ओके, क्या लिख रहे हैं? अगर, अगर, अगर आर का, आर का एस मिल गया या, या और एस का आर मिल गया, इस हालत में इस पेयर को क्या बोलेंगे? पेयर को क्या बोलेंगे बोलो? पेयर इज इनेंशियोमर। क्या बोलेंगे? इनेंशियोमर। समझ में आ रही बात? इस पेयर को तुम क्या बोलोगे? इनेंशियोमर। बोलो यस और नो, यस और नो बोलिए, क्या मिल रहा है आपको? बोलो क्या मिल रहा है आपको? बोलो आर का एस मिल गया और एस का आर मिल गया, क्या बोलेंगे? इनेंशियोमर। बोला जाए यस और नो, बोलेंगे बिल्कुल। इतनी बात समझ में आ रही? इतनी बात समझ में आ रही? मोनोसेंट्रिक सिस्टम में अरे इनेंशियोमर ही तो हो सकता है, क्या एक सेंटर में कभी डायस्टीरियोमर हो जाएगा? कभी नहीं, कभी नहीं। तो क्या होगा? इनेंशियोमर। इनेंशियोमर देखने की कंडीशन क्या है? क्या कंडीशन है? तो बोलेंगे आर का एस या एस का आर। दूसरी क्या पॉसिबिलिटी है? वो आइडेंटिकल हो जाए। आइडेंटिकल कब होगा उसको भी चेक कर लेंगे अभी हम लोग, अभी चेक कर लेंगे। पहले क्या इनेंशियोमर समझ में आया? इनेंशियोमर समझ में आया? इनेंशियोमर कब बोल रहे हैं? अगर आर का पलट के एस हो गया, एस का पलट के आर हो गया, they will be called enantiomeric pair. अच्छा, ठीक है, अब जरा इसी में देखो मैं क्या चेंज ला रहा हूं वो समझो। ये सिस्टम था ना एनेंशियोमर, अब सुकून से मैं क्या बोल रहा हूं आपसे, मैं आपसे ये कह रहा हूं कि आइडेंटिकल जरा चेक कर लेते हैं हम लोग। क्या बोला था हम लोगों ने, क्या बोला था? फिशर को 180 डिग्री से रोटेट कर सकते हैं, कर दिया। इसी फिशर को अगर 180 डिग्री से रोटेट कर दें तो यही सिस्टम रह जाएगा, बिल्कुल रह जाएगा। ओके कर दो, जब 180 डिग्री से कर दोगे तो ये क्या पहुंच जाएगा, सी एच थ्री ऊपर, और नीचे कहां पहुंच जाएगा बोलो ओ एच, और ये क्या हो जाएगा बोलो, ये वाला इधर राइट साइड क्या आ जाएगा फ्लोरीन, और लेफ्ट साइड क्या आ जाएगा एन एच टू, सब पलट गया, टोटल पलट जाएगा, पलट गया क्या सर नो। मान लो इसके साथ इसको मिला देता कि भाई साहब इन दोनों के बीच में बताइए क्या है मामला, O H, C H three, N H two और फ्लोरीन, फ्लोरीन, अरे तो ये तो आर तो अभी निकाल ही चुके आप, बोलो निकाले ना, बस हमें इसी का तो चेक करना है, यस सर नो, इसी को तो चेक करना है। और पहले से हम क्या जान रहे हैं कि भाई साहब ये कुछ नहीं है, यही है, इसी को पलट के रखा गया है, तो इसका मतलब ये दोनों आइडेंटिकल, हम पहले से जान रहे हैं आइडेंटिकल, हम, हम क्राइटेरिया निकाल रहे हैं। ओके do R S, क्या करोगे यहां वन, यहां क्या टू, यहां क्या थ्री, यहां क्या फोर, पोल कैसे घुमा, कैसे घुमा क्लॉकवाइज। अब फोर्थ प्रायोरिटी ग्रुप कहां है, वर्टिकल लाइन पे, वर्टिकल लाइन पे है तो जो है वही आएगा। क्लियर, क्लियर। सो वन टू थ्री घुमा क्लॉकवाइज, सो क्लॉकवाइज में आप क्या बोलोगे आर, देख ध्यान से, क्या आर का आर आया, आर का आर आया, क्लियर। और ये दोनों आइडेंटिकल है तो हम क्या बोल रहे हैं, हम क्या बोल रहे हैं, बोलो हम क्या बोल रहे हैं, बोलो भाई साहब क्या बोल रहे हैं, क्या कि साहब अगर आर का आर आ जाए या एस का एस आ जाए तो हम लोग क्या बोलेंगे, हम लोग क्या बोलेंगे, हम सीधा बोल देंगे दे आर आइडेंटिकल। तो एक तो आइडेंटिकल तरीका ये निकालने का था, 180 डिग्री से पलटा था। एक और बात पता है, मैं क्या बात पता है कि सब अगर, अगर डबल एक्सचेंज कर दें तो सिस्टम आइडेंटिकल रह जाता है। अच्छा जरा हम यहां ये भी चेक करके देखते हैं, लेट से मान लो ये सिस्टम अपना बना हुआ है ही, इसी में हमने कर दिया डबल एक्सचेंज। क्या कर दिया डबल एक्सचेंज, वो देख क्या कर दिया बोलो, ये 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 अपनी मर्जी से कहीं भी फ्लोरीन को ले गए यहां, ठीक, और OH को लाए यहां, आराम से सुन, आराम से सुन, OH को लाए यहां, अगला इसको एक्सचेंज कर दिया तो NH2 बन गया यहां, और, और CH3 आ गया यहां। बोलो डबल एक्सचेंज हुआ कि नहीं हुआ, ये दोनों सिस्टम डबल एक्सचेंज हुआ कि नहीं हुआ, बिल्कुल हुआ। क्लियर, कैसे हुआ, इन दोनों का एक्सचेंज कर दिया, देख पलटा हुआ है, बिल्कुल इन दोनों का एक्सचेंज कर दिया, अब देख पलटा हुआ, बिल्कुल पलट गया, बोलो यस सर नो, एक्सचेंज हो गया, हो गया एक्सचेंज। अगर डबल एक्सचेंज है इसका मतलब ये दोनों must be identical, must be identical, clear. तो आइडेंटिकल है, ये हमें पता है। अब मैं क्या बोल रहा हूं, अगर यहां आर था तो वहां भी आर आना चाहिए, तभी तो हम बोलेंगे आर का आर या एस का एस, बोलो यस सर नो। लेट्स चेक, देखते हैं ये क्या वन, ये क्या टू, ये क्या थ्री, ये क्या फोर, कैसे घुमा, कैसे घुमा? एंटी क्लॉकवाइज। तो आ क्या रहा है? एस। अब आराम से, फोर्थ प्रायोरिटी ग्रुप कहां है? हॉरिजॉन्टल पे, काट दो, लिख दो आर, आ गया आर का आर। इसका मतलब, इसका मतलब कंक्लूजन अपना क्या निकलेगा? क्या निकलेगा बोलो? आर का एस आ गया या एस का आर आ गया, तब क्या बोल रहे हैं हम लोग? इनेंशियोमर। बट इफ आर का आर आ जाए या एस का एस आ जाए, तब तुम क्या बोलोगे? They will be identical pair बोलेंगे। तो अब कुछ भी घुमा के दे दे, एक वेज में दे दे, वेज डैश में दे दे, दूसरा फिशर में दे दे, या फिशर को ही घुमा फिरा दे, है ना, या एक्सचेंज कर दे, क्लियर है? या, या आपको वेज डैश में ही एक्सचेंज करके दे दे, जो तुम इमेजिन ही नहीं कर पाओ, समझ ही ना पाओ क्या है, कुछ नहीं, तुम R/S करो ना यार, R/S करो, क्लियर। एक सेंटर वाला है, आर का आर मिल गया या एस का एस मिल गया, तुम क्या बोलोगे? दोनों जगह सेम मिल गया, तब तुम क्या बोलोगे? They are identical. पलट गया, सीधा पलट गया, क्या बोलेंगे? इनेंशियोमर, खत्म। कोई मिरर नहीं देखना है, कोई इमेज नहीं देखना है, कोई सुपर इम्पोजिबिलिटी नहीं देखना, सीधा R/S. ये शॉर्टकट, ये फायदा है किसका? R/S पढ़ने का। डन, ओके। ये था अपना मोनोसेंट्रिक सिस्टम, एक कायरल सेंटर वाला सिस्टम। नाउ यही कंक्लूजन हमें बनाना है किसके लिए बोलिए? जब, जब अपना एक से ज्यादा सेंटर है तब। यहां पे केस डेवलप होता था अपना कौन सा? डायस्टीरियोमर का। इसमें बन जा, अभी तक तो दो ही, दो ही केस थे, या तो आइडेंटिकल होगा या तो इनेंशियोमर होगा। अब जब दो सिस्टम है तब क्या पॉसिबिलिटी होती थी? या तो आइडेंटिकल, या तो डायस्टीरियोमर, या तो इनेंशियोमर। क्लियर? ये पढ़ चुके। नाउ लेट्स चेक क्या होता है। इनेंशियोमर कब बोलते थे? फिर वही non super imposable mirror image. Diastereomer कब बोलते थे? जब सुपर इंपोजिबल भी नहीं हो और मिरर इमेज भी नहीं हो। आइडेंटिकल कब बोलते थे? जब मिरर इमेज भी हो जाए और सुपर इंपोजिबल भी हो जाए, तब क्या होता था? Identical. Clear? So let's check it. Okay, पहला सिस्टम याद कर, पहले R/S तुम्हें आना चाहिए, पहले पढ़ चुके हम लोग। ओके, ऐसे सिस्टम में कैसे बोलोगे तुम R/S? ये क्या वन और ये क्या फोर, ये तो क्लियर कट है। ऊपर कार्बन, नीचे भी कार्बन, अरे इसी के अबाउट तो दिख रहे हैं। ऊपर सी एच थ्री और नीचे कार्बन के साथ ओ एच, किसकी प्रायोरिटी ज्यादा? नीचे वाले की, है कि नहीं? तो यहां क्या है टू, तो ये क्या है थ्री, हम नहीं लिख रहे टू, याद है ना ये सब किया हुआ है। ओके ठीक है, कैसे घुमा? वन टू थ्री क्लॉकवाइज, कैसा? क्लॉकवाइज। क्लॉकवाइज के लिए क्या बोलेंगे? आर। बट चौथा कहां है? चौथा कहां है? हॉरिजॉन्टल पे, काट दो, तो आर का क्या है? एस है इनफैक्ट।
समझ में आया? आ गया। अगला वन, ये वाला फोर, ये वाला थ्री, ऊपर वाला टू। वाई सर? बिकॉज ये कार्बन हाइड्रोजन से जुड़ा है, ये कार्बन ऑक्सीजन से जुड़ा है। अरे याद है ना सीआईपी? ओके, तो अब इस सेंटर पे बोल कैसे घुमा? वन टू थ्री, कैसे घुमा? एंटी क्लॉकवाइज। तो आया क्या? एस। और चौथा कहाँ है? हॉरिजॉन्टल पे। काटो और लिखो क्या? आर। क्या इतनी बात सबको क्लियर है? ठीक है, अगर पिछला लेक्चर आपका क्लियर है तो डेफिनेटली ये सब तो कर ही लोगे तुम R/S, नहीं क्लियर है तो फिर उसमें हमारी कोई गलती नहीं है। अब पहले उसको पिछला लेक्चर क्लियर करो। डन। ओके नेक्स्ट, इस पे आओ जरा। यहां बोलना, यहां क्या है? वन, ये वाला क्या? फोर, ये वाला क्या? थ्री, और नीचे क्या? टू। वन टू थ्री घुमा दे। कैसे घुमा? Anti clockwise. एंटी क्लॉकवाइज मतलब आया एस। अब, अब चौथा कहाँ है? हॉरिजॉन्टल पे काटो, वर्टिकल पे होता तो मान लेते, काट दिया। क्या आ गया बोल? आर आ गया। आर आ गया ना सर, आ गया। अगला, अगला इधर, ये वन, ये फोर, ये थ्री, ये टू, कैसे घुमा? One two three, clockwise, clockwise. अगर ये क्लॉकवाइज घूम गया बेटा तो ये क्या आ रहा है? आर। बट चौथा कहाँ है? चौथा कहाँ है? हॉरिजॉन्टल पे जो आ रहा है उसका उल्टा क्या लिखोगे तो मैं एस। ये लिख दिया मैंने। सबका पहला काम ये करना, उसके बाद आगे बढ़ना। क्या R/S कर दिया? बोलो। यहां आर था, यहां एस हो गया, वहां वहां आर था, वहां भी एस हो गया। सोच के देख क्या हुआ है, क्या हुआ है। <laughs> R R S, sorry R S R S, अरे अरे सॉरी, उल्टा हुआ है, उल्टा हुआ, उल्टा हुआ है। ठीक है, देखेंगे उल्टा हुआ है तो क्या होता है। खैर पहले तुम्हें आर और एस समझ में आया, कहाँ आर और कहाँ एस कैसे लिखा है। ओके, अगले में यहां चेक करिएगा R/S, क्या बोलोगे? ये सिस्टम, ये वन, ये फोर, ये थ्री और नीचे टू। क्यों टू? ऊपर कार्बन से हाइड्रोजन जुड़ा, यहाँ कार्बन से ऑक्सीजन जुड़ा। ओके, वन टू थ्री क्या घूम रहा है? क्लॉकवाइज। और ये कहाँ है? हॉरिजॉन्टल पे। हॉरिजॉन्टल का मतलब उल्टा लो, आर है क्लॉक मतलब आर, लेना क्या है? एस। सेम, यहाँ वन, यहाँ फोर, यहाँ थ्री, क्या आ रहा है? क्लॉकवाइज। क्लॉकवाइज मतलब आर, आर आ रहा है और ये हॉरिजॉन्टल पे है तो लेंगे एस। हो गया। अगला, अगला यहाँ <clears throat> ये वन, ये फोर, ये थ्री, क्लियर? वन फोर थ्री बोलो। टू कहाँ है? बोलेंगे नीचे है टू, यस और नो? ओके नीचे है टू, ठीक है। क्या बोलेंगे? वन वन और यहाँ टू और ये थ्री, ठीक। कैसे घूम रहा है? Anti clockwise, anti clockwise, S आ रहा है बट होगा आर। क्यों भैया? हॉरिजॉन्टल पे है चौथा। <clears throat> ये वन, ये फोर, ये थ्री, ऊपर टू, क्लियर। एंटी क्लॉकवाइज होना चाहिए एस, होगा आर का है, फिर वही फोर्थ प्रायोरिटी कहाँ? हॉरिजॉन्टल पे। डन, इतना समझ में आया? आ गया। अगला, अगला खुद से कर, जल्दी से ट्राई कर।
ये वाला वन, ये वाला फोर, ये वाला थ्री, नीचे वाला टू, कैसे घुमा? क्लॉकवाइज। आर आ रहा है बट ये हॉरिजॉन्टल पे है, एस लिख देंगे। ये वन, ये फोर, ये थ्री, ऊपर टू। क्लियर? क्या लिखोगे, क्या लिखोगे? कैसे घूम रहा है? एस। कैसे घूम रहा है? एस। बट लिखेंगे क्या? आर। क्यों लिख रहे हैं आर? बिकॉज ये फोर्थ प्रायोरिटी कहाँ है, कहाँ है? हॉरिजॉन्टल लाइन पे। व्हाट अबाउट दिस? ये वन, ये फोर, ये थ्री, नीचे टू, कैसे घूम रहा है बेटा? एंटी क्लॉकवाइज। क्या लिखेंगे? एस। बट लिखेंगे क्या? आर। क्यों लिख रहे हैं आर? ये फिर हॉरिजॉन्टल पे है। वन फोर थ्री टू कैसा आ रहा है? क्लॉकवाइज। लिखेंगे कैसा? एस। क्लियर? चलो अगला भी कर ही दो, यहां भी कर ही दो। क्या करोगे बोलो? ये वाला वन, ये वाला फोर, ये वाला थ्री, नीचे वाला two, one two three, clockwise लिखेंगे क्या? एस। क्यों? ये हॉरिजॉन्टल पे है। यहाँ वन, यहाँ, यहाँ फोर, यहाँ क्या थ्री, ऊपर क्या two, one two three, anti clockwise होना था एस, होगा आर। यहाँ बात कर लीजिए, यहाँ वन, यहाँ फोर, यहाँ थ्री और नीचे टू है ना, <clears throat> नीचे टू। क्या आ रहा है? One two three clockwise, but लिखेंगे क्या? एस। एंटी क्लॉकवाइज के हिसाब से आंसर देंगे। क्यों? हाइड्रोजन कहाँ है? फोर्थ प्रायोरिटी ग्रुप कहाँ है? हॉरिजॉन्टल लाइन पे है। क्लियर? इधर बोलो, यहाँ वन, यहाँ फोर, यहाँ थ्री, ऊपर टू, क्लॉकवाइज घुमा, क्लॉकवाइज घुमा, बट लिखेंगे क्या? एस लिख देंगे, लिख दिया। बोलिए सर, क्या इतना R/S सबका, हाँ जी, R/S सबका क्लियर है क्या? बोलो, क्या R/S सबका क्लियर है? कैसे आर लिख रहे हैं, कैसे एस लिख रहे हैं, सबका क्लियर है? पहले तो आपका आर और एस क्लियर होना चाहिए। ये हो गया अपना काम खत्म, ठीक। अब जहां वन टू थ्री फोर है, पहले मुझे उसको मिटाने दे, फिर बढ़ेंगे हम लोग आगे। क्या बढ़ रहे? R/S कर लिया हम लोगों ने। चलो ये तीन मिटाओ, चार मिटाओ, ये हटाओ, ये भी हटाओ, ये भी हटा दो, ये भी हटा दो, नंबरिंग खत्म, सिर्फ R/S रहने दो। ये गया, ये गया, ये भी गया, ये भी गया, ये भी गया, ये भी गया, फिनिश। सिर्फ रह गया अपना R/S। ये भी गया, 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 इन सबको मार दो डिलीट,
ये भी गया, ये भी गया, ये भी गया, ये भी
है ना। ये भी गया, ये भी गया, ओके, ये भी गया, ये भी गया, वो भी आई वन है, वो आई नहीं है, है ना।
और ये भी गया। आई आई ओ
शिवा वन कहाँ?
और वन ऊपर नहीं,
और ये, ये वाला नीचे वाला भी, चलो सब उड़ गया।
ऊपर।
ये ऊपर, ये थ्री, ये मिटा दूं, ये फोर भी, ये वन भी, ये वाला भी, और ये भी, और ये भी, और ले सब खत्म।
हाँ आई
ये भी खत्म, ये भी खत्म, ये वाला भी, ये वाला भी, वन भी, ये वन, चुप चुप हो, हो, वन खत्म, खत्म, बच गया S R S R R S, ये तो बच गया।
वन वन भी।
चलो भाई अब शुरू करें। अब आपका बच गया ये सब कहानी।
अपना ओरिजिनल कॉन्सेप्ट लगाओ, उसके हिसाब से सीधा सीधा आंसर दो। क्या बोलोगे भाई साहब इन दोनों के बीच में क्या रिलेशन है? हमने सब कुछ परफेक्टली सेट किया है, सब कुछ, ताकि आपको घबराहट नहीं हो देख के। पहले देखो, लगाया हमने मिरर, ओके, मिरर लगाते ही क्या तुम्हें मिरर इमेज दिखा?
इधर।
पहली बात तो ये बता, क्या मिरर इमेज दिखा? दिख गया। कैसे? ये दोनों OH राइट साइड थे, ये दोनों OH लेफ्ट साइड हो गए, तो मिरर में लेटरल इन्वर्जन ही तो होता है, हो गया। No doubt they are, they are mirror image of each other, ठीक है, मिरर इमेज तो है। क्या सुपर इंपोजिबल है? बोलिए, क्या सुपर इंपोजिबल है? बोलेंगे नहीं सर, इसको उठा करके यहां रखेंगे तो H के ऊपर OH आ जाएगा, इसलिए सुपर इंपोजिबल नहीं हुआ। यस और नो? अब ध्यान दो, हमने बोला था रोटेशन अलाउड है, हमने रोटेशन कर करके भी चेक किया था, कर दो रोटेशन कर दो, बट कैसे कैसे? फिशर वाला कौन सा? इन द प्लेन 180 डिग्री पलट। जब इसको तुम इन द प्लेन 180 डिग्री से पलटोगे ऐसे, आराम से बेटा, ये चीज रोटेट होकर के क्या आएगी, पहले मैं वो ड्रॉ कर रहा हूं।
ओ सी
ऊपर वाला C H three one eighty degree से रोटेट होगा तो क्या यहां पहुंच जाएगा?
नीचे वाला
पहुंच गया। और नीचे वाला सी एच थ्री ऊपर पहुंच जाएगा? पहुंच गया। पहुंचा सुम्मो? पहुंच गया। अगला देख, अब जब पलट दिए तो ये ओ एच, ओ एच दोनों कहां पहुंच जाएंगे?
ऊपर।
आराम से सुन, आराम से, लेफ्ट से राइट जाएगा पलटने पे, ऊपर वाला कहां पहुंचेगा? नीचे, ये पहुंचा।
नीचे।
और नीचे वाला कहां पहुंचा है? ऊपर। इस बात का ध्यान देना है, क्लियर? ये ऊपर वाला हाइड्रोजन कहां है? नीचे। और नीचे वाला हाइड्रोजन कहां? ऊपर। ऐसा पलट दिए, पलट गया। अब जरा चेक कर, क्या ये, ये वाला इसके ऊपर सुपर इंपोज होगा? बोलेंगे यस सर, सुपर इंपोज कर गया, है कि नहीं? अब अगर ये सुपर इंपोज कर गया तो तुम क्या बोलोगे? क्या ये आइडेंटिकल ही नहीं है?
हाँ है।
अरे साफ साफ देखना, क्या ये आइडेंटिकल नहीं है? बोलेंगे yes sir, they seems to be identical. तो ये दोनों क्या तुम्हें दिख रहा है साफ साफ? बोलो। ये वाला मिरर इमेज दिख रहा है बट सुपर इंपोजेबल नहीं दिख रहा, बट हमने पलटा जैसे तो क्या मिल गया? आइडेंटिकल। तो ये क्या था? आइडेंटिकल। क्या था? क्यों था आइडेंटिकल? याद होगा तुम्हें, मीजो है। क्या है ये? मीजो है। क्या मीजो? यहीं से प्लेन ऑफ सिमेट्री पास कर रही, देख देख देख, कर रही कि नहीं कर रही? पीओएस है ना ये, प्लेन ऑफ सिमेट्री, याद है मीजो कंपाउंड? बिल्कुल, चार लिखा था, दो कायरल सेंटर से चार, चार में से एक काट दिया था, याद है ना वो सब? मीजो है, इसलिए इसका मिरर इमेज सुपर इंपोज कर गया। अगर ये मीजो नहीं होता, तुम पलटा करके भी इसको साबित नहीं कर सकते थे आइडेंटिकल। अभी दिखाएंगे। क्लियर? क्लियर? ठीक। अच्छा, तो ये आइडेंटिकल साबित हो गया। अब आराम से आओ अगले पे देखो, अभी नहीं, अभी कोई डिस्कशन नहीं, वो आइडेंटिकल हो गया पुराने कॉन्सेप्ट से, R/S अभी नहीं। अगला, इन दोनों के बीच में रिलेशन क्या है? व्हाट अबाउट दीज टू, ये दोनों क्या हैं वो चेक करते हैं, ठीक है।
पहली बात लगा दिए मिरर, बोलो क्या ये मिरर इमेज दिख रहा तुम्हें? बोलेंगे बिल्कुल मिरर इमेज दिख रहा, साफ साफ। अब बताओ, अब बताओ क्या ये, क्या ये सुपर इम्पोजिबल है? तो बोलेंगे सर इसको जब उठा के यहां रखेंगे एज इट इज, तब बोलेंगे OH आ जाएगा, हाइड्रोजन के ऊपर नहीं हो रहा है, सुपर इम्पोजिबल नहीं है। अब मैंने अभी जैसे वहां बोला वैसे ही यहां बोल रहा हूं, क्या ठीक है, ये वाला सुपर इंपोज नहीं कर रहा है, 180 डिग्री से पलट, जब तुम पलटोगे तो वो भी सुपर इंपोज नहीं कर पाएगा यहां। कैसे, मैं दिखाता हूं। मैंने इसको 180 डिग्री से पलटा जैसे यहां पलटा था। <coughs> तो सबसे पहली बात क्या होगा, तो बोलोगे जी नीचे वाला सी एच थ्री वो पहुंच गया ऊपर, और जो ऊपर वाला सी एच थ्री वो पहुंच गया नीचे, पहुंचा। अब देख यही दोनों तो इधर आएंगे, अब कैसे आएंगे वो समझो। जब 180 डिग्री से पलटोगे तो नीचे वाला कहां जाएगा, ऊपर जाएगा, ऊपर ऐसे घूम के ऊपर जाएगा, जाएगा तो यहां आएगा हाइड्रोजन, और ये ऊपर वाला घूम के आ जाएगा नीचे, तो नीचे आ गया तो OH आ गया। ये नीचे वाला कहां जाएगा घूम करके ऊपर, बोलो नीचे वाला जाएगा ना ऊपर, तो क्या हो जाएगा OH आएगा। अब ये ऊपर वाला कहां पहुंच जाएगा नीचे, तो ये क्या हो गया हाइड्रोजन। बोल ये दोनों सेम ही तो रह गया, क्या ये दोनों सेम नहीं है? बिल्कुल सेम है। क्या ये दोनों सेम है? नहीं है। बोल क्या बोला मैंने, या तो, या तो तुम क्या कर लो, इसको इसके ऊपर ढक दो, या तो तुम इसको इसके ऊपर ढक दो। कोई भी अगर ढक गया बोलेंगे क्या ये दोनों आइडेंटिकल हो जाएगा। क्यों भाई, क्यों? Because हमने इसको क्या किया, 180 डिग्री से पलटा ही तो है फिशर में, और 180 डिग्री से फिशर में पलटना अलाउड है, वो आइडेंटिकल चीज देता है। हमने पलटा और जब पलटा तो चेक किया, ना तो ये, ये ना तो ये, दोनों में से कोई भी इसके ऊपर ढका ही नहीं। सोच के देख, अब अगर हम इसको इसके ऊपर ढकें तो तुम क्या बोलोगे, यहां H यहां तो OH नहीं ढका। क्लियर? इसका मतलब इसका, इसका पलटना भी बेकार साबित हुआ, मतलब ये दोनों आइडेंटिकल नहीं है, ये दोनों आइडेंटिकल नहीं है। समझ में आया? ठीक है, जब ये आइडेंटिकल नहीं है तब ये दोनों क्या है? अब मैं, मैं इसको मिटा दूं, इसका काम तो खत्म, इसका काम तो खत्म है, तो मैं दिखा रहा था आपको। क्लियर? एक्चुअल तो ये दोनों है ना। ठीक है, अब बोलो क्या बोले, ये दोनों फिर क्या हुआ, तो इन दोनों में क्या रिलेशन आया कि मिरर इमेज तो है बट सुपर इम्पोजिबल नहीं है, इसका मतलब ये इनेंशियोमर है। क्या है? इनेंशियोमर है। ये दोनों क्या थे, मिरर इमेज भी थे और सुपर इम्पोजिबल भी थे, इसलिए, इसलिए आइडेंटिकल हो गए। ये दोनों मिरर इमेज तो है बट सुपर इम्पोजिबल नहीं है, इसलिए इनेंशियोमर है। What about these two, इन दोनों के बीच में क्या रिलेशन है वो जरा चेक करो, चेक करो। ये लगा दिए मिरर, मिरर लगाते ही इसका मिरर इमेज यहां है, बोल बेटा है ना, है मिरर इमेज। अब आराम से, क्या ये सुपर इम्पोजिबल है इसके ऊपर?
बोलो। तो बोलेंगे नहीं, सुपर इम्पोजिबल तो नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि जैसे हम इसको इधर लाएँगे तो ये क्या बन जाएगा? O H O H hydrogen के ऊपर नहीं ढका। अच्छा याद है उसका वाला, वो भी नहीं ढक रहा था, लेकिन रोटेट करके तो घूम करके ढक गया था ना, बिल्कुल ढक गया था। तो इसमें इसमें भी हम फिर वही ट्राई करेंगे। घुमाओ, घुमा दो बेटा। जब घुमा देंगे तो ऊपर सी एच थ्री, नीचे भी, नीचे भी सी एच थ्री है कि नहीं? अब आराम से देखिए सी डी थ्री है, ठीक है, सी डी, जब ये घूमेगा ऊपर तो ऊपर घूम के क्या बन जाएगा? सी डी थ्री ऊपर और सी एच थ्री नीचे। अब देखो नो डाउट ये दोनों हाइड्रोजन कहां पहुँच जाएँगे? लेफ्ट पहुँच गया लेफ्ट, और ओ एच कहां? राइट पहुँच गया राइट। ये तो घुमाए हो, ठीक। अब इसको सेट कर इसके ऊपर, जब तुम सेट करोगे तो क्या बोलोगे? अच्छा ये दोनों, ये दोनों तो हो गया, बट ये सी एच थ्री के बदले ऊपर क्या आ गया है? सी डी थ्री। क्या आ गया है? इसका मतलब ना तो ये उसके ऊपर सेट हो पाया, ना तो वही सेट हो पाया यहां। इसका मतलब दोनों में से कोई सुपर इंपोज नहीं कर पाया। No doubt they are, they are mirror image but not superimposable, but not superimposable. And such pair are called, बोलो non, non superimposable mirror image को क्या बोलते हैं? अभी बोले हो, क्या बोले हो? इनेंशियोमर बोले हो। अब देखो, अब देखो ध्यान से, ये दोनों तो आइडेंटिकल था, ये दोनों आइडेंटिकल क्यों नहीं हुआ? बोलिए, because यहां से प्लेन ऑफ सिमेट्री नहीं है बेटा। बोलो यहां से क्या था? प्लेन ऑफ सिमेट्री था। क्या ये प्लेन ऑफ सिमेट्री है? बोलेंगे ना, प्लेन ऑफ सिमेट्री नहीं है। क्यों नहीं है? ये O H, O H, H, H तो हो गया, बट ये सी एच थ्री था बेटा, मैंने यहां लिखा सी डी थ्री, ड्यूटेरियम है, ये अलग है, ये अलग है, इसकी वजह से प्लेन ऑफ सिमेट्री नहीं हुआ। बिल्कुल दोनों एक ही जैसा सिस्टम बनाया हमने, बस सिर्फ फर्क क्या लगा दिया, यहां अलग कर दिया, तो प्लेन ऑफ सिमेट्री गायब हो गई। यस और नो? अब देख, जो एस आर मैंने यहां क्रिएट किया वही एस आर मैंने यहां भी क्रिएट किया है, जो R/S यहां वही R/S मैंने वहां भी क्रिएट किया। देख यस और नो, सिर्फ किसका खेल है? प्लेन ऑफ सिमेट्री का खेल है कि दोनों में क्या आ गया? डिफरेंस। ओके, करेंगे बातें सारी, पहले बस देखते चले जाओ। अगला, अभी सिर्फ देखना है, नोट नहीं करना बिल्कुल भी, सिर्फ देखना है। सारी बातें एक एक करके देखो, समझो, नहीं समझ में आए फिर रिवाइंड करके देखो, समझो, क्लियर? उसके बाद पॉज करो, सारी चीज नोट करते चले जाओ, क्लियर? ओके, अगला, अगला। फर्स्ट बार में कोई, कोई नोट नहीं करेगा, फर्स्ट बार में सिर्फ देखेगा। अगला, अगला, अब आराम से। यहां लगाया मैंने मिरर, लगा दिया मिरर, मिरर लगाते ही क्या पता चला? क्या पता चला? ओ एच और यहां एच, क्लियर? यहां ओ एच, यहां ओ एच। तो क्या इसका मिरर इमेज ये है? बोलेंगे ना, ये मिरर इमेज नहीं है और सुपर इंपोजिबल भी नहीं है बेटा। ना तो मिरर इमेज है और ना ही सुपर इंपोजिबल है। अरे बोल, इसका मिरर इमेज है क्या ये? बोलेंगे ना, मिरर इमेज नहीं है, सुपर इंपोजिबल नहीं है। Neither mirror image nor superimposable are called diastereomer. So these, these pair are called, ये दोनों के दोनों पेयर क्या हुए? डायस्टीरियोमर।
डायस्टीरियोमर। इतना समझ में आया? चलो ये बेचारा काय को रह जाए, इसको भी काम कर ही देते हैं, इसका भी काम कर ही दो। लिखो भाई, लिखो R/S पहले, ये वन, ये फोर, ये टू, नीचे थ्री। ए, ए, एक मिनट, एक मिनट, अब टू ऊपर नहीं है, अब टू ऊपर नहीं है, अब टू नीचे है, यहाँ, यहाँ ये वन, ये फोर, अब आराम से इस कार्बन से, ये वाला कार्बन से क्लोरीन है, ये वाला कार्बन से ऑक्सीजन है, नीचे वाला ज्यादा हैवी है, है कि नहीं, ज्यादा एटॉमिक नंबर यहाँ है तो उसकी प्रायोरिटी ज्यादा, तो अभी बोलेंगे तीन, नीचे वाला दो, कैसे घुमा, वन टू थ्री, कैसे क्लॉकवाइज, क्लॉकवाइज घुमा है तो आर, बट ये हॉरिजॉन्टल पे तो ये हो गया एस। यहाँ बात करो, ये वन, ये फोर और ये थ्री, नो डाउट अब ऊपर टू है, क्लियर। तो क्या बात करेंगे, कैसे घुमा, anti clockwise, anti clockwise, anti clockwise, इसका मतलब एस, इसका मतलब एस, बट ये हॉरिजॉन्टल पे तो इसका मतलब आर। बोले सर नो, बिल्कुल। अच्छा यहां आ जाओ, ये वन, ये फोर और अब ये वाला थ्री, ये वाला नीचे वाला टू फिर से, तो one two three S, but ये हॉरिजॉन्टल पे तो ये आर। यहां क्या बोलेंगे, वन, ये क्या फोर, ये क्या थ्री, ऊपर क्या टू, ये क्या एस, यहां क्या हो रहा है आर। डन। ऐसा किया मैंने, फिर मिटा दो किसको, नंबर्स को, मिटा दिया नंबर्स को, नंबर को मिटाया तो हमें क्या मिल रहा है, क्या मिल रहा है वो देखो, लेफ्ट में क्या दिख रहा है एस आर, और राइट में क्या दिख रहा है बोल आर आर। खैर वो सब बातें बाद में, पहले तो तुम बोलो ये कि क्या ये मिरर इमेज है, क्या ये दोनों मिरर इमेज है, बोलिए। बोलेंगे नहीं। क्यों नहीं, ये सीएल का तो सीएल मिल गया, सीएल का सीएल ना मिला, तो ये मिरर इमेज नहीं है। क्या ये सुपर इंपोजिबल है, इसके, इसके ऊपर ढक करके देखो, बोलेंगे नहीं ढक भी नहीं पा रहा। Neither mirror image nor superimposable, again they are, they are, बोलो क्या होगा बेटा, दे आर, बोलेंगे डायस्टीरियोमर। क्या है ये डायस्टीरियोमर। देख अपने एग्जाम्पल में सब कुछ आ गया, ये डायस्टीरियोमर मिला, ये डायस्टीरियोमर मिला, ये वाला इनेंशियोमर मिला, ये वाला इनेंशियोमर मिला, ये वाला आइडेंटिकल मिला। क्या मैंने सारे केसेस डेवलप किए हुए हैं बेटा? समझो आराम से, सुकून से समझो, बहुत ही इंपॉर्टेंट लेक्चर है ये वाला। क्लियर, क्लियर? क्या सारे केसेस डेवलप हो गए? बिल्कुल हो गए, सुकून से देख लो इसको। अब मैं आ रहा हूं कंक्लूजन पे, अब आ रहा हूं मैं कंक्लूजन पे। जैसे, जैसे वो, वो सिंगल वाला कंक्लूजन कर लिया, उसको मैं तो हटा ही देता हूं। सिंगल कायरल सेंटर का कंक्लूजन कर लिया था ना, इसको मिटाई दो, खत्म करो। बोर्ड जितना हल्का फुल्का होता है उतना मजा आता है समझने में, देखने में, अंडरस्टैंडिंग, विजुअलाइजेशन उतना अच्छा होता है। खैर ये भी काम की चीज नहीं है साहब, यहाँ प्लेन ऑफ सिमेट्री नहीं है, यहाँ प्लेन ऑफ सिमेट्री नहीं है, इसको भी हटा दे, कोई प्लेन ऑफ सिमेट्री नहीं है। खैर बात करेंगे अभी इसकी। अब देखो बाबू, देखो आराम से क्या दिख रहा है। ये है आइडेंटिकल, क्या है आइडेंटिकल, आराम से ये वाला है, ये वाला है इनेंशियोमर। सुकून से देख, सुकून से देख इसको। एस का देखो, एस था आर था, इसका पलट गया, पलट गया ना, और ये भी पलट गया।
S R ये वाला ये वाला ये वाला।
बोलो पलट गया नहीं पलट गया? आराम से समझना। एक जगह था आर और एस, अगले जगह क्या हो गया?
R S
एस और आर, पूरा पलट गया, पूरा पलट गया।
S R
इन दोनों पेयर को क्या बोलेंगे? पेयर को क्या बोलेंगे? आराम से यहां देख, आर का हो गया, सॉरी एस का हो गया आर, आर का हो गया एस, पलट गया ना, ठीक। अरे मैंने R/S लिखा, आप एस आर लिख लो, क्या फर्क पड़ रहा है, पलट गया। कहने का मतलब ये है, ये क्या है? आइडेंटिकल। यहां देख, ये तीन वाला देखे ना, अब जरा ये देखो पांच वाला केस, यहां पे देखो आराम से, क्या दिख रहा? एस आर, इसका ये पलट गया, बिल्कुल। क्या इसका भी पलट गया? बिल्कुल। बोलो पलट गया नहीं पलट गया? बोलेंगे बिल्कुल पलट गया sir. Yes sir, no sir? Yes sir, पलट गया। क्लियर? अब ध्यान से देख, क्या दोनों का सेम केस बन रहा है? यहां भी पलटा वहां भी पलटा, बट एक जगह क्या हो गया आइडेंटिकल और एक जगह क्या हो गया इनेंशियोमर। एक जगह क्या हो गया आइडेंटिकल, दूसरे जगह क्या हो गया इनेंशियोमर। तो सर यहां तो हम चक्कर खा जाएंगे कि हम कब आइडेंटिकल बोलेंगे और कब कब इनेंशियोमर बोलेंगे, फंसने का चांस है नहीं, बिल्कुल कोई चांस नहीं है। मैं समझाता हूं सब कुछ। यहां तो कोई दिक्कत नहीं था सिंगल वाले में, इसमें भी देख कोई दिक्कत नहीं है। जो मेन केस है क्रिटिकल उसको मैंने पहले क्लियर कर दिया। देखना आराम से, मैंने क्या बोला, इसमें था प्लेन ऑफ सिमेट्री, यहां क्या था, यहां क्या था, प्लेन ऑफ सिमेट्री था, प्लेन ऑफ सिमेट्री था। बट यहां पे प्लेन ऑफ सिमेट्री नहीं है बेटा, प्लेन ऑफ सिमेट्री नहीं है, ध्यान से सुनना। जहां प्लेन ऑफ सिमेट्री या सेंटर ऑफ सिमेट्री हो जाए उसको बोलते थे हम लोग मीजो, बोलते थे ना, कायरल सेंटर है और पीओएस भी है तो हम लोग बोलते थे मीजो। अगर मीजो आ गया, अगर मीजो आ गया तो उसका मिरर इमेज है ना आइडेंटिकल होता था, ये हम लोग बोलते थे आराम से। ये वाला सिस्टम के साथ दो पॉसिबिलिटी, क्या पॉसिबिलिटी, साफ साफ लिखना इकट्ठे एक साथ कि जब पलट गया, पलट गया ना पूरा, अरे या तो R/S लिख करके एस आर कर दे या एस आर लिख करके R/S कर दे, वही एक ही बात है। पलट गया, पलट गया, क्लियर। अब आराम से इसकी दो पॉसिबिलिटी है, क्या दो पॉसिबिलिटी है वो समझो, वो समझो। अगर plane of symmetry, if plane of symmetry या सेंटर ऑफ सिमेट्री है मॉलिक्यूल के अंदर, मॉलिक्यूल के अंदर है, तब जो वो पेयर होगा वो पेयर होगा आइडेंटिकल पलटने के बाद, तब उस पेयर को क्या बोलेंगे, then the pair is identical. Clear? तब क्या बोलेंगे, बोलो आइडेंटिकल पेयर।
समझ रहे हो मैं क्या बोल रहा हूं? मैं बोल रहा हूं प्लेन ऑफ सिमेट्री भी है, या, या तो प्लेन ऑफ सिमेट्री है या तो सेंटर ऑफ सिमेट्री है, और अपना आया है एस आर का R/S, पलट गया पूरा। तो मैं बोल रहा हूं क्या, क्या बोल रहा हूं बोलो? अगर आइडें-, अगर, अगर प्लेन ऑफ सिमेट्री है या सेंटर ऑफ सिमेट्री है तब क्या बनेगा, तब क्या बनेगा वो आइडेंटिकल पेयर, ठीक। अगर, अगर प्लेन ऑफ सिमेट्री भी नहीं है और सेंटर ऑफ सिमेट्री भी नहीं है, तब जो पेयर बनेगा उसको बोलेंगे इनेंशियोमेरिक पेयर, इनेंशियोमेरिक पेयर। तब वो जो पेयर ऑफ कंपाउंड है वो क्या है आपस में, then definitely they will be enantiomer. समझिए क्या बोल रहे हैं, क्या बोल रहे हैं? अगर प्लेन ऑफ सिमेट्री मिल गया पलटने के बाद, R/S था एस आर हो गया, या एस आर था R/S हो गया, पूरा पलट गया, पूरा पलट गया। देखिए यहां क्या बोल रहे हैं, पूरा दोनों, या ऐसा बोल दोनों पलट गया, अरे बोलो गया ना, पलट गया, तब क्या होगा? दो केस। अगर, अगर उस सिस्टम के अंदर तुम ढूंढ लिए, क्या ढूंढ लिए, प्लेन ऑफ सिमेट्री, तब क्या बोलोगे, आइडेंटिकल है वो, क्लियर। लेकिन अगर प्लेन ऑफ सिमेट्री नहीं है तब तुम क्या बोलोगे, वो इनेंशियोमेरिक पेयर है। पहले ये बात समझ में आई, ये बात समझ में आई, ये दोनों केस क्लियर हुआ, ओके। अगला केस देख, अगला केस क्या बोल रहे हैं, एस एस था आर आर हो गया, एस एस था आर आर हो गया, या आर आर हो एस एस हो जाए, कहीं कहीं आर आर हो और एस एस हो जाए, इसी को पलट देना। एस एस था आर आर हो गया, या आर आर था एस एस हो गया, क्या बनेगा, इनेंशियोमर। क्या बनेगा? यहां, यहां मीजो वाले, मीजो वाली शक्ल यहां नहीं है, यहां नहीं हो सकती, क्लियर। यहां साफ बात, अगर एस एस था आर आर हो गया, या आर आर था एस एस हो गया, हटो सुमो, क्या बोल रहे हैं हम, क्या बोल रहे हैं? अगर, अगर आर और आर था और पलट के क्या हो गया, एस और एस, ठीक, या, या एस और एस था, पूरा पलट करके आर और आर हो गया, इन दोनों केस में ऑलवेज, ऑलवेज इनेंशियोमर, समझिएगा। टिपिकल केस आपका बस वही था, उसको मैंने पहले क्लियर कर दिया। उसके अलावा, उसके अलावा सब सिंपल कि दोनों का दोनों आर हो और बगल में दोनों का दोनों एस हो जाए, दोनों का दोनों एस था, पलट करके दोनों का दोनों आर हो गया, पलट गया, पलटा मतलब इनेंशियोमर, लेकिन यहां पे पलटने के बाद भी इनेंशियोमर नहीं बनता, आइडेंटिकल बन जाता। वही केस था सबसे खतरनाक, सबसे खतरनाक यही केस है जहां बच्चा फंस जाता है जम के, सर पलट तो गया, इनेंशियोमर का ही नहीं है, बिकॉज उसके अंदर प्लेन ऑफ सिमेट्री है बेटा, उस प्लेन ऑफ सिमेट्री ने सारा खेल खराब कर दिया। अदरवाइज जहां पलटा वहीं इनेंशियोमर। यस और नो, क्लियर, क्लियर। तो क्या बोल रहे हैं, अगर R/S का, सॉरी आर आर का एस एस हो गया, एस एस का आर आर हो गया, तब क्या बोलेंगे, तब क्या बोलेंगे, they will be definitely enantiomer like this.
क्लियर? हमेशा के लिए क्या हो जाएगा ये इनएंशियोमर। आर आर का एस एस या एस एस का आर आर, तो क्या बन जाएगा? इनएंशियोमर। क्लियर? क्लियर? अगला केस R S, R S का एस आर या एस आर का R/S, तब क्या बोलेंगे? दो पॉसिबिलिटी। अगर प्लेन ऑफ सिमेट्री है आइडेंटिकल, प्लेन ऑफ सिमेट्री नहीं है meso. Clear? Sorry sorry sorry, plane of symmetry है आइडेंटिकल, प्लेन ऑफ सिमेट्री नहीं है इनएंशियोमर। पक्का पक्का, वो पहला केस, ये दूसरा केस। अब तीसरा, तीसरा क्या बचा? डायस्टीरियोमर की कहानी देखो। इनएंशियोमर और, और आइडेंटिकल दोनों क्लियर हुआ कि नहीं हुआ? और तीसरी बात क्या, अगर आर आर था अगला भी आर आर है, एस एस था अगला भी एस एस है, तब तुम क्या बोलोगे यार आइडेंटिकल डेफिनेटली, यस और नो? अरे आर आर का आर आर रह जाए, एस एस का एस एस ही रह जाए, तो तुम क्या बोलोगे? आइडेंटिकल हो जाएगा, है कि नहीं? अच्छा यहां बोलो अगला, अगला देख, अब देख जरा इसकी कहानी देखो। ये क्या था? एस आर, क्या था? एस आर, यहां क्या था? एस एस, क्या था? एस एस। वो, वो सब क्लियर हुआ, पहले वो वाला केस क्लियर हुआ, बिल्कुल, ये वाला केस क्लियर हुआ, ये वाला केस क्लियर हुआ, बिल्कुल। तो हम लोगों ने कौन कौन सा केस कर लिया? एक, दो, तीन, और तीनों मिला करके अपना जो रिजल्ट आया पहले उसको मिटा दो तुम, इन तीनों को मिटा दो, वो रिजल्ट आया, एक रिजल्ट वो, दूसरा रिजल्ट ये, याद रखोगे, याद रखोगे? ओके, पहले इसको हटाओ, इसको हटाओ, इससे समझ गए हम एक बात, इसका कंक्लूजन लिख चुके हैं, कंक्लूजन नंबर वन ये है और कंक्लूजन नंबर टू यहां है, इसको हटाओ, इसका खेल खत्म। चलिए अगला, अब देखिए क्या बोल रहे हैं हम, अगर आपके पास एस आर का एस एस हो जाए, क्या बोल रहे हैं, आराम से सुनना। अपने पास क्या था, एस, मान लो ये रहा आर, इससे पलट के क्या हो गया, यहां क्या हो गया, एस एस हो गया। या दूसरी पॉसिबिलिटी, एस आर था और पलट करके क्या हो गया, बोलो, पलट करके क्या हो गया यहां कि साहब ये तो हो गया आर और, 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 और ये रह गया, ये हो गया क्या, हाँ ये पलट गया और ये रह गया वही आर आर। समझ रहे हो? ठीक, या इसी का उल्टा कर दे, आर आर है, इसका हो गया R/S, या आर आर है, इसका हो गया क्या, एस आर। अरे समझ रहे हो, सब एक ही केस है। क्या एक केस है, इसमें क्या खास बात है, इसमें क्या खास बात थी, इसमें क्या खास बात थी, पूरा पलटा, वो भी पूरा पलटा, ये पूरा पलटा आर आर एस एस के साथ, वहां आर एस एस आर की कहानी थी, इसलिए वहां दो केस बना। अब यहां देख, इन चारों में कुछ भी हो जाए, क्या हो रहा है, क्या हो रहा है, आराम से समझना। इस वाले, इस वाले सिचुएशन में देखो, क्या देखोगे तुम कि ये दोनों तो, ये दोनों तो सेम है, ये दोनों पलट गया। अब आराम से समझ, एस था आर है तो एस बन गया एस, आर बन गया एस, इसका मतलब क्या, एक सेम रहा दूसरा पलट गया।
ये सेम रहा, एक पलट गया। अगला केस देख, ये पलट गया, ये सेम रहा। अगला केस देख, ये पलट, सॉरी ये सेम रहा, ये पलट गया। अगला केस देख, ये पलट गया, ये सेम रहा। इसका मतलब क्या, जब ऐसी कंडीशन हो जाए दो कायरल सेंटर में कि एक का, एक का कॉन्फ़िगरेशन तो सेम रह जाए और दूसरे का कॉन्फ़िगरेशन बदल जाए, एक का कॉन्फ़िगरेशन सेम रह जाए और दूसरे का कॉन्फ़िगरेशन बदल जाए, जब भी ऐसा हाल हो तब उसको हमेशा डायस्टीरियोमर बोलेंगे। देख लो एस का क्या हुआ, बोलो एस का क्या हुआ बेटा, एस का क्या हुआ, सेम रह गया एस। आर का क्या हुआ, पलट गया, एक जगह सेम रह गया, एक जगह सेम हो गया और दूसरे जगह चेंज हो गया, तब क्या बोल रहे हैं, डायस्टीरियोमर। क्लियर? अच्छा यहां देख, ये वाला चेंज हो गया, ये वाला चेंज हो गया, ये वाला सेम रह गया। देख लो बेटा, एक जगह चेंज दूसरे जगह सेम, क्या बन गया, डायस्टीरियोमर। तब क्या बन जाएगा, डायस्टीरियोमर। तो इसकी कहानी क्या हो जाएगी, सीधा सीधा डायस्टीरियोमर, डायस्टीरियोमर, डायस्टीरियोमर। तो टोटल केसेस कितने बने अपने पास, टोटल केसेस कितने बने, पहला केस ये, ठीक, दूसरा केस ये, ये वाला दूसरा केस, और तीसरा केस ये, तीसरा केस अपना ये वाला। बोलो अब एग्जाम्पल तो मिटा देना, कंक्लूजन समझ में आया? कंक्लूजन मैंने विद एग्जाम्पल सब कुछ आपको जस्टिफाई किया है। अब मैं इन एग्जाम्पल्स को मिटा देता हूं और कंक्लूजन छोड़ देता हूं बोर्ड पे। ये अपने एग्जाम्पल्स मिट गए, सब कुछ प्रूफ करके दिखाया मैंने आपको, और सिर्फ कंक्लूजन रह गए। सो फाइनली आप इस कंक्लूजन को अब समझ बूझ करके अब एक लास्ट पेज पे फाइनली इसको नोट कर लो। क्या नोट कर लोगे बेटा, दो कायरल सेंटर वाला क्या नोट करोगे? अगर, अगर तुम्हारे पास मैंने क्या बोला, क्या बोला, आर आर का एस एस हो गया, कोई दिक्कत नहीं है। आर आर का एस एस हो गया, कोई दिक्कत नहीं है। क्या दोनों पलट गया, एनेंशियोमर। एस एस का आर आर हो गया, दोनों पलट गया, क्या बोलेंगे, सेम, मतलब पलट गया, क्या बोलेंगे, एनेंशियोमर। इस हालत में, इस हालत में एनेंशियोमर। यहां भी पूरा पलट रहा है, बट एक आर है दूसरा एस है। उस कंडीशन में दो, दो, दो केसेस बने। क्या केस बना इसमें? पहला केस ये बना कि अगर उस मॉलिक्यूल के अंदर प्लेन ऑफ सिमेट्री हुआ, प्लेन ऑफ सिमेट्री हुआ मतलब वो मॉलिक्यूल के अंदर कायरल सेंटर भी है और प्लेन ऑफ सिमेट्री भी है, तो मेजो बनेगा, और मेजो का मिरर इमेज आइडेंटिकल होता है। इसलिए मैंने बोला क्या, अगर प्लेन ऑफ सिमेट्री हुआ तो क्या बनेगा, आइडेंटिकल पेयर। अगर प्लेन ऑफ सिमेट्री या सेंटर ऑफ सिमेट्री दोनों में से कुछ भी नहीं हुआ तब बोलेंगे एनेंशियोमेरिक पेयर। यस और नो? क्लियर? क्लियर। और ये तीसरा केस क्या, एक जगह सेम रह जाए दूसरे जगह पलट जाए, that will give you diastereomeric pair.
Is it, is it very very clear? बोलिए, क्या इतना एकदम क्लियर है? चकाचक बोलो, सब समझ में आया? तो ये पूरी बात जो है बेटा, ये है अपना क्या, ये है फाइनल कंक्लूजन जो आपको हेल्प करेगा डिफरेंट डिफरेंट टाइप के क्वेश्चंस को सॉल्व करने में। तो अगली क्लास में, अगले क्लास में अब इसके ऊपर हम फर्दर क्वेश्चन लाएँगे। इस क्लास में तो मैंने आपको बातें समझा दी है ना, बातें समझा दी। अब अगली क्लास में क्या लेंगे, सीधा इसके ऊपर क्वेश्चन, और क्वेश्चन दे करके पूछेंगे कि बताओ क्या कहानी बनने वाली है। इसी तीन के अकॉर्डिंग, इसी तीन के अकॉर्डिंग तुम सीधा सीधा आंसर बताओगे कि साहब ये सिचुएशन हो गया, हम ये आंसर मारेंगे। क्लियर? या, या मैं अभी ही दो चार क्वेश्चन आपको कर देता हूं, तो आप, आप, आप चलो मैं इसको पॉज कर देता हूं, आप भी अपना पॉज करो स्क्रीन और इसको, इसको पूरा नोट डाउन करके फिर क्वेश्चन के लिए तैयार हो जाओ। क्लियर? तो हम इसको, हम इसको रब करके और फिर इसके सामने क्वेश्चंस लाते हैं और फिर हम दोनों डिस्कस करते हैं क्या सिचुएशंस होंगे। Let's do it. चलिए शुरू करिए फटाफट। सो, जो अभी आपने कंक्लूजन लिखा ना, उसको एक फ्रेश पेज पे अलग से, अलग से एक पेज फाड़ो, उस पर लिखो, उसके अकॉर्डिंग मैं जो सवाल दे रहा हूं उसको आप सॉल्व करते चले जाओ। मान लो मैंने आपके सामने लिखा एक सी एच ओ, ऐसा लिखा, और यहां ले लिया सी एच थ्री, यहां लिया एच सी एल और यहां भी लिया एच सी एल, ऐसा लिया मान लो, मान लो, ठीक है। मैं यहां क्या कर रहा हूं, यहां तो रहने दिया क्या सी एच ओ और ये रह गया सी एल एच। अब देख मैं क्या कर रहा हूं, यहां मैंने पलट दिया क्या, सी एच थ्री को ले गया हम यहां, सी एच थ्री को कहां ले गए वहां, देखो आराम से, हाइड्रोजन कहां आएगा बेटा, नीचे, ठीक। अब हम क्या कर दे रहे हैं, इसी हाइड्रोजन को ले गए कहां, यहां, ठीक, और सी एल को कहां ला दिए, यहां। बोल बोल, इन दोनों को जरा देख और बता मैंने कितना एक्सचेंज किया नीचे, नीचे कितना एक्सचेंज किया, दो बेटा दो। क्यों, इसको लेके आए थे यहां, इसको लेके यहां, तो ये पहला एक्सचेंज, और साथ के साथ ही हमने क्या कर दिया, इस हाइड्रोजन को उठा के यहां, क्लोरीन को यहां, तो एक ही साथ में दो एक्सचेंज कर दिए ना। अरे बोलो, कर दिए। तो इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब ये सिस्टम क्या हुआ, बोलो बोलो क्या हुआ, आइडेंटिकल, आइडेंटिकल। अरे ये सर नो, डबल एक्सचेंज कर दिया एक सेंटर पे, तो क्या रह गया सिस्टम, आइडेंटिकल। आइडेंटिकल अगर है, इसका मतलब क्या होना है, इसका मतलब क्या होना है, अगर लेफ्ट साइड पे आर आर आ रहा है तो दाएँ वाला जो मॉलिक्यूल है वहाँ भी आर आर ही आना चाहिए, या लेफ्ट वाले पे अगर एस एस है तो यहाँ भी एस एस ही होना चाहिए, अगर यहाँ R/S है तो यहाँ भी R/S ही होना चाहिए, अगर यहाँ एस आर है तो यहाँ भी एस आर ही होना चाहिए। There should never be any change. Yes और नो, do it, do it. क्या हमें देख करके कुछ लग रहा है ऐसा आइडेंटिकल लग रहा है देख करके? बिल्कुल नहीं लग रहा, सब कुछ घूम फिर गया।
है कि नहीं? यस सर नो। अभी तो मैंने यहां चेंज किया ना बेटा, अभी हम अभी साइमल्टेनियसली हम ऊपर भी चेंज कर देते, सब एकदम सब पलट जाता, कोई यहां कोई वहां, तुम ढूंढ ही ना पाते किधर कौन है। लेकिन हम आपको दिखा के कह रहे हैं कि देखो आइडेंटिकल हमने बनाया है, अब हम उसको प्रूफ करेंगे आइडेंटिकल R/S से। लेट्स डू इट। क्या बोलेंगे सर? यहां सर इसको वन, इसको फोर, इसको इसको टू, इसको थ्री। क्यों? ये क्लोरीन से जुड़ा है तो इसलिए टू। अच्छा आराम से कैसे घुमा? एंटी क्लॉकवाइज वन टू थ्री घुमा ना, ठीक। क्या हुआ? एस। चौथा कहां है? हॉरिजॉन्टल पे, तो क्या बोलोगे तुम? आर। होना था एस, हुआ आर। क्यों? चौथा हॉरिजॉन्टल पे। अगला वन फोर थ्री टू कैसा घुमा? क्लॉकवाइज। कैसे घुमा? क्लॉकवाइज। होना क्या चाहिए? आर, बट होगा क्या? S. Why S? Because the fourth priority group is present on again on horizontal line. Okay okay, next next. Sumaiya please disturb नहीं, नहीं बंद नहीं करना, जैसे चलने चलने दो।
बंद करना है।
यहां यहां बोलो फिर, ये वन, ये फोर और ये वाला थ्री और ये वाला टू, आराम से वन टू थ्री। कैसे घुमा? उल्टा। उल्टा घुमा मतलब एंटी क्लॉकवाइज, एंटी क्लॉकवाइज मतलब एस होना चाहिए, ये हॉरिजॉन्टल पे होगा आर। यहां देख, ये क्या वन, ये क्या फोर, ये वाला क्या थ्री रे, और ऊपर क्या टू। कैसे घुमा? चौथे को भूल, वन टू थ्री क्लॉकवाइज है कि नहीं? होना चाहिए आर। ये कहां है? हॉरिजॉन्टल पे होगा क्या? एस। देख बेटा, आर का आर मिला, एस का एस मिला। यही मैंने समझाया तुम्हें। क्या क्या कि अगर तुम्हें यह साफ साफ याद रह गया, समझ गए तुम, तो तुम क्या बोलोगे? अच्छा यहां R/S, यहां R/S, तो क्या हो गया? दोनों सेम, इसका मतलब definitely they are what? So they are definitely identical. Yes और नो? अब मुझे बता, क्या तुझे देख के कहीं से आइडेंटिकल लग रहा है? बिल्कुल नहीं। वाई? क्यों? क्यों सर? क्योंकि सर यहां पे पलट चुका है सब कुछ, तो कैसे आइडेंटिकल हम मान लें? अब सोचो, अब सोचो, अभी तो सिंगल एक्सचेंज किया था ना, इसको इसको किया था। अब मान ले हम क्या करते, वो देख ध्यान से, यहां तो कर ही दिया एक्सचेंज, तो ये नीचे वाला पार्ट हम लिख दे रहे हैं जो एक्सचेंज वाला पार्ट है, क्या लिख दिया था? सी एच थ्री, और यहां क्या एच, और यहां क्या सी एल। बोलो इसके अबाउट ही तो एक्सचेंज करके ये बनाए, तो क्या हुआ? बिकॉज डबल एक्सचेंज कर दिए तो सेम है, वो बदला नहीं। हम कह रहे हैं ऊपर भी अगर हम कर दें चेंज, क्या चेंज कर दें बेटा? वो देख, मैं सी एच ओ को लाया, मेरी मर्जी, मैं राइट राइट ले जाऊं लेफ्ट जाऊं, आप आपकी मर्जी, आप जहां ले जाओ, मेरी मर्जी। मैंने इसको उठा के लाया राइट, सी एच ओ बना दिया, सिंगल एक्सचेंज हुआ भी, तो ये हाइड्रोजन कहां जाएगा? ऊपर। मैं क्या बोला? ऊपर नहीं छोड़ा, उसको लाया यहां, और क्लोरीन को ले गया ऊपर। बोल क्या मैंने यहां भी डबल एक्सचेंज कर दिया? कर दिया डबल एक्सचेंज। अगर डबल एक्सचेंज हो गया इसका मतलब molecule again the molecule is same, कौन सा जो स्टार्ट किए थे तुम, ये सर नो। और अगर ये दोनों सेम है तो जैसे तुम यहां R/S लाए हो वहां भी R/S, R/S ही आना पड़ेगा।
करो, करके देखो। सी क्या बोलोगे? ये क्या वन, ये क्या फोर, ये वाला क्या है, ये वाला क्या है टू। वाई? बिकॉज ये कार्बन क्लोरीन से जुड़ा है। ठीक, one two three, one two three, क्या घुमा, क्या घुमा, आराम से, क्या घुमा बोल, क्या घुमा ये आर, क्या घुमा आर, वन टू थ्री, क्या घुमा आर, है कि नहीं? होना क्या है एस, देख लो, है ना। अच्छा अब आओ, अब आओ, वन फोर थ्री टू, ये क्या घुमा, अरे ये क्या घुमा, तो क्या बोलेंगे, ये, ये भी क्या घुमा, बोलो बोलो, ये भी क्या घुमा, ये वन और ये, ये वाला ऊपर वाला क्या टू और नीचे वाला क्या थ्री और ऊपर वाला, सॉरी ये वन, ये क्या टू और यहां क्या थ्री और यहां क्या फोर, ये क्या घुमा, ये घुमा वन टू थ्री आर, तो ये भी क्या होना है एस। अरे ऐसा नहीं, ऐसा कैसे हो सकता है, इसका मतलब कहीं कहीं तो गलत हुआ, दोनों का दोनों एस ना, ऐसी पॉसिबिलिटी नहीं है। एक मिनट, एक मिनट, लेट मी चेक। ये वाला मॉलिक्यूल में क्या किया हम, इस सेंटर के अबाउट क्या किए, सी एच ओ को लाए राइट साइड, हाइड्रोजन को ले गए ऊपर सिंगल एक्सचेंज, और हाइड्रोजन को लाए यहां, क्लोरीन को ले गए, क्लोरीन को ले गए वहां, एकदम ठीक, एकदम ठीक, तीनों बदल गया अपनी पोजीशन से, एकदम ठीक है, बिल्कुल ठीक है। डबल एक्सचेंज, डबल एक्सचेंज किया तो ये आर से आर ही आना चाहिए, पलट कैसे किया, फिर से चेक करने दे मुझे क्या हुआ है। अगर हमने पलटा यहां ऐसे, चेक करने दो, सी एच ओ को लाए यहां, लाए हाइड्रोजन गया ऊपर सिंगल एक्सचेंज, हाइड्रोजन को लाए यहां, क्लोरीन लाए वहां, बिल्कुल ठीक है, ठीक है। ये वन, ये फोर, ये तो फिक्स है, ये वाला क्या है सी एच ओ कार्बन, ये वाला कार्बन और ये वाला कार्बन, दोनों में से, दोनों में से टू कौन सा बनेगा, डेफिनेटली ये वाला टू बनेगा और ये वाला क्या बनेगा थ्री। यही तो था, यही तो था, तो हो क्या रहा था, ये लिखा था ना, खैर जो भी लिखा आराम से देख, ये क्लोरीन तो वन है और ये फोर है, और ये कार्बन और ये कार्बन में से ये वाला क्या टू, क्यों टू, बिकॉज ये क्लोरीन है, और ये क्या है थ्री, आराम से। तो ये वन और टू और थ्री कैसे घूम रहा, ऐसे घूम के गया, बोलो ऐसे तो घुमा, जब ऐसे घुमा बेटा तो ये क्या था एस, क्या था एस, एस काट के क्या लिखेंगे आर, क्यों लिखेंगे आर, बिकॉज ये कहां है फोर्थ प्रायोरिटी ग्रुप कहां है, फोर्थ प्रायोरिटी ग्रुप कहां है हॉरिजॉन्टल पे, तो क्या लिख दिया हमने आर, तो ये तो आया बिल्कुल, तो ठीक है, ठीक तो है, ये आर और ये भी आर। खैर शायद पिछली बार में कुछ कंफ्यूजन हो गया हो, ठीक। और नीचे वाला क्या तुम्हारा एस, तो तुम क्या बोलोगे, क्या फिर से सेम आया, फिर से सेम आया क्या, इसका मतलब क्या, इसका मतलब क्या R/S का R/S R/S रह गया ना। कुछ भी तुम्हें घुमा फिरा दे, कुछ भी एक्सचेंज कर दे, कुछ भी वेरी करा दे, अगर आपका कॉन्सेप्ट एक बार सटीक बैठ गया, इसका मतलब whatever be the situation, whatever be the case, you can easily handle it. Got the point?
Is it, is it very clear? Clear? तो ये केसेस हैं किसके, किसके? आइडेंटिकल सिचुएशन के। ऐसे ही हम लोग, ऐसे ही हम लोग डिफरेंट डिफरेंट और केसेस डेवलप कर लेंगे। तो अगले लेक्चर में पूरा लेक्चर में R/S के ऊपर अगर, अगर मूड हुआ तो पूरा लेक्चर ही R/S के ऊपर बना बना करके, बना बना करके चेक करेंगे, देखते जाएंगे कि कैसे कैसे सिचुएशंस बदलेंगी और हम लोग फौरन पहचान लेंगे। क्लियर? ठीक, इतना काफी है। चलिए तो मिलते हैं अगले लेक्चर में। Thanks for watching the video. अस्सलाम वालेकुम।